या बच्चा मेडी हेल्प में आप सब का स्वागत हैं जब हम प्रेगनेंट होते हैं और अरली प्रेगनेंसी में रूटीन टेस्ट के लिए जाते हैं तो रूटीन टेस्ट में एक सोनोग्रॉफी होती है तो कुछ महिलाओं की सोनोग्रॉफी रिपोर्ट में आता है मिस्ट तो एबोशन के नाम से महिलाएं घबरा जाती हैं चीन्ता करने लगती हैं कि एबोशन से तो पता चल रहा है कि हाँ एबोशन मिस्ट गर्वपात लेकिन यह कैसा एबोशन है कि ना तो इसमें कोई ना ब्लीडिंग हुई ना पेट में पेन हुआ ना क्रेंप हुआ यह कैसा एबोशन है तो महिलाएं यह जानना चाहती है कि मिस्ट एबोशन क्या होता है तो फ्रेंट्स इसलिए आज मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि मिस्ट एबोशन क्या होता है मिस्ट एबोशन ह कुछ महिलाओं को बार-बार मिस्ट एबॉशन की प्रॉब्लम होती है तो क्या उनकी फ्यूचर की प्रेगनेंसी में नॉर्मल प्रेगनेंसी कंसीव हो सकती है तो आज के इस विडियो में मैं मिस्ट एबॉशन की बारे में डीटेल में बताने वाली हूं तो फ्रेंड्स प्रेगनेंसी में जब 20 वीक से पहले एबॉशन होता है तो उसको कहते हैं मिस्केरफ जाता है तो जब miscarriage होता है जब गरपाथ होता है तो सबसे पहले spotting होती है और spotting होते होते bleeding होने लगती है bleeding के साथ blood के clots आते हैं tissue के clots आते हैं ताकि pregnancy में uterus में जो embryo develop हुआ है जो brund बना है उसके जो products हैं वो बाहर आ सके तो इसके साथ पेट में बहुत जादा pain होता है बहुत जादा cramp होता है back pain रहता है time में pain रहता है तो ये सारे miscarriage के गरपाथ के symptom होते हैं और mist abortion में क्या होता है कि जब आप pregnancy के 10 weeks से पहले 12 weeks से पहले sonography करवाते हो और sonography में ये दिखता है पता चलता है कि fetus की heartbeat बेबी की दिल की धड़कन stop हो गई है रुक गई है बेबी का growth रुक गया है तो इसका मतलब होता है कि mist abortion हो गया है mist abortion को silent abortion भी कहते हैं क्योंकि mist abortion में ना तो कोई sporting होती है ना तो कोई bleeding होती है ना पेट में pain होता है ना cramp होता है mist abortion का कोई symptom नहीं होता है लेकिन हाँ जब mist abortion होता है तो pregnancy के जो symptom होते हैं जैसे कि morning sickness, nausea, vomiting, ulty और मतली होना breast में pain होना, tenderness होना जो की pregnancy के symptom होते हैं तो जब mist abortion होता है तो ये सारे symptoms नहीं आते हैं लेकिन इससे भी mist abortion का पता नहीं चलता है क्योंकि ये जो pregnancy के symptom होते हैं वो पहली तिमाई के बाद से अपने आप ही चले जाते हैं 12 weeks के बाद ये pregnancy के symptoms नहीं आते हैं तो इससे भी mist abortion का पता नहीं चलता है mist abortion का पता केवल और केवल sonography के द्वारा चलता है जब sonography में ये पता चलता है कि बेबी की heartbeat जो है वो stop हो गई है इसका मतलब होता है कि mist abortion हो गया है तो जब mist abortion हो जाता है तो doctor condition के according abortion advice करते हैं कभी doctor medicine के द्वारा abortion करते हैं तो कभी surgical abortion करते हैं कभी dnc करते हैं अब बात करें mist abortion के कारण की mist abortion होने का क्या कारण होता है तो mist abortion होने का सबसे पहला कारण होता है chromozumal abnormalities अनुवांसिक खराबी कभी एग की quality सही नहीं रहती है कभी sperm की quality सही नहीं रहती है लेकिन फिर भी sperm और एग का fertilization होता है और भ्रूण develop हो जाता है लेकिन fertilization तो हो जाता है भ्रूण तो बन जाता है लेकिन उसके पास से भ्रूण का development नहीं होता है growth नहीं होता है तो mist abortion हो जाता है दूसरा कारण होता है maternal disease अगर मदर को कोई disease रहती है जैसे कि मदर को BP की problem रहती है तो इसके कारण से भी mist abortion होता है तो अगर किसी को एक बार या दो बार mist abortion की problem हो रही है तो इससे उनको चिंता करने की या घबराने की जरूरत नहीं होती है future की pregnancy में उनकी pregnancy normal conceive भी होगी और वो normal तरीके से आगे progress भी करेगी तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं चाहिए लेकिन हाँ अगर आपको mist abortion की problem तीन बार हो रही है चार बार हो रही है आपको बार बार mist abortion हो रहा है तब आपको डॉक्टर के treatment की जरूरत होती है तब डॉक्टर आपके hormone का टेस्ट करते हैं प्लेसेंटा की जाच होती है आपकी future की जो pregnancy होती है उसको डॉक्टर के under observation आपक जानकारी मिल गई होगी तो अगर आपको यह video useful लगा होगा तो इस video को like करिएगा अपने friends के साथ जादा से जादा से एर करिएगा ताकि उनको भी इसके बारे में जानकारी मिल सके और इस channel को subscribe करिएगा इसके अलावा अगर आपको इस video से related अपनी health से related कोई भी problem हो तो आप से अगले video में तब तक आप अपना ख्याल रखिए thank you